नमस्कार नाकपूर हल्चल में आपका स्वागत है तो आई ये नजर डालते हैं नाकपूर की विविद हल्चल पर दाउदी बोहरा समुदाय ने समवार को पूर्ण उच्साह के साथ मस्जिद में नमाज अदा कर इदूल फितर का त्योवार मनाया इदूल फितर रमजान के महिने के दवरान तीस दिन के रोजा या उपवास के समाप्ति का प्रतिक है समुदाय के सदस्य क्रोत अग्यात आव मिलाद मनाया जो लैलातूल कद्र की पवित्र रात को पढ़ता है परंपावन डाक्टर सयदना ने गलिया कोट राजस्थान और मिस्तर के काहिरा में पूरे मास को अबजर किया अपने देश से प्रेम करने और अपने आसपास को सवच्छा रखने के उनके उपदेशों का स समुदाय के प्रतेक सदस्य द्वारा शिद्दत के साथ पालन किया जाता है रमजान के पवित्र महिने के दाउरान समुदाय की विभिन्न संगटनों जैसे तोलोबा, शवाब, बनियत, बुरहानी महीला, कंज समीती, तालेबात ने गरीबों और समुदाय के कल्यान के कामगर दीन और महरस्टर दीन के अउसर पर भारतिय जनतापरटी कामगर आघडी, नाकपुर महानगर, उत्तर नाकपुर मंडल की ओर से भव्य ईश्रम कार्ड, बाल संगोपन योजना, खासदार हेल्थ कार्ड, हस्तकला कार्ड वितरन, शिविर का आयोजन किया गया, इस धकाते महामंत्री और अन्य प्रमुक पदाधिकारिगान उपस्थित थे, इस कारेक्रम में सर्वप्रथम महापुर्षों की प्रतिमा पर माल्यारपन किया, और जै महरस्ट के नारे लगाए गये, कारेक्रम का प्रास्ताविक भाशन भास्कर पराते निदिया, उन्होंने क बाद शहर अद्यक्ष प्रविनदट के ने भी उपस्थित कामगारों का मार्गदर्शन किया, और उन्होंने भास्कर पराते द्वारा की हुई मांग को पूरा करते हुए कहा, कि भारतिये जनतापार्टी हाई कमान जल्धी भाचपा कामगार अगाडी के माध्यम से केंद ओन हूल मिटिंग का आयोजन वर्धास्थित फूर्ड फेस्ट के हौल में किया गया, इस कारेकरम में गराकों का बेहतरीन प्रतिसाद मिला, इस कारेकरम का मुख्य उद्दिष, गराकों को उत्तम सिवा प्रदान करना और डिजीटल बैंकिंग की और अग्रसर करना, तथ इस दिजिटल बैंकिंग से होने वाली धोकादड़ी से बचने के लिए उपायोजना के बारे में ग्रहाकों में जागरुकता निर्मान करना था इस कारेक्रम में मार्गदर्शन, वर्धाक शेत्रिय कारेले के सहायक महाप्रबंदग ललीत मथन करद्वारा किया गया इस कारेक्रम को सफल करने के लिए प्रशान्थ हिऊसे, रमेज जुनघरे, चंद्रकान बोदेले, अमेया मानेकर, राजजिप कामले, आकाश सहरे तथा अन्य करमचारियों का सहयोग प्राप्त हुआ जुनी कामटी पुलिस टेशन के थानेदार शीरे के जरिये, नाकपूर ग्रामिन पुलिस विभग को मुहमद इर्शाज शेक के नेतरुतों में ग्यापन सोपा गया जिसमें कामटी शहर के अंतरगत, मोटर साइकल चालकों के लिए यी चालन रद्द करने तथा कैमरे दुवारा चालन नव बनाने की मांग की गई इस अउसर पर मुहमद राशिद अंसारी, मुहमद सल्मान खान, इर्फान एमत, दिवाकर राव साओदागर आदी मुक्य रूप से उपस्थित थे नाकपूर मंडल मध्धरेल ने अप्रेल 2022 में 1181 रेकों के साथ 464 करोट 65 लाख रुपे की आये अर्जित की जो कि पिछले वर्ष की तुलना में, इसी अउधी की तुलना में 32 प्रतिशात अधिक है, पिछले वर्ष 964 ट्रेक के साथ इसी अउधी के लिए 352 करोट 22 लाख रुपे की आये अर्जित की गई थी यह नाकपुर मंडल की इतिहास में किसी भी मेने की अब तक की सबसे अधिक कमाई है, पिछली सर्वश रिष्टा है, मार्ज 2022 में 455 करोट 13 लाख रुपे थी, अप्रेल 2022 में 4.409 मिलियन टन की प्रारमिक लोडिंग हासिल की गई, जबकि पिछले वर्ष इसी अउधी के ल कोईला यातायत से 954 रेकों को लोड करके 392 करोट 186 लाख रुपे आय अरजित की गई है, जो कि पिछले साल की इसी अउधी की आय की तुलना में 23 प्रतिशात अधिक है, डोलोमाई ट्रेफिक के 3 रेकों को लोड कर 1 करोट 16 लाख रुपे की आय अरजित की गई है सावनेर स्थित अरविंदे इंडो पब्लिक स्कूल में विगत दिनो कक्षा दसवी के विध्यारतियों के लिए एक कार्यशाला का आयोजन किया गया, जिसके अंतरगत पुने से रितिका कालरा ने स्ट्रेस एवं डिप्रेशन पर विध्यारतियों को ग्यानवर्दक जानक प्रकारी प्रदान की, उन्होंने स्ट्रेस कितने प्रकार के होते है, कौनसा स्ट्रेस विध्यारतियों के जीवन में जरूरी है और कौनसा नहीं इस संदर में अनेक उधारन देते विए छात्रों का मार्गदर्शन किया, अक्सर विध्यारति डिप्रेशन के शिकार हो जा और फिर उनकी रूची पढ़ाई से धीरे-धीरे दूर होने लगती है। पुष्प गुच्छ देकर स्वागत किया। प्रमुक अतिती ने शिक्षकों की उपस्थिती में माता सरस्वती को नमन करते वे दीप प्रजवलित किया। एवं कारेकरम का शुभरंब किया। दोनों एक दूसरे के पाले में निर्नय रूपी बॉल डाल रहे है जिसका खामियाजा लाखो छात्रों को भोगना पड़ रहा है। विश्व विद्धालय ने पूर्व में एक नोटिफिकेशन जारी किया था जिसमें ऑनलाइन और ओफलाइन दोनों पद्धती से परिक्षा कराने का विकल्प था। लेकिन अयन वक्त पर उच्चे शिक्षा मंत्री उधर सामन्त ने सभी विश्व विद्धालय को ओफलाइन परिक्षा कराने के निर्देश जिये। जिसके बाद विश्व विद्धालय को अपना नोटिफिकेशन वापस लेना पड़ा। नहीं आ रहा कि क्या करना चाहिए। आर विमला, मनुष कुमार सुर्यवंशी, चिनमे गोत्मारे, दीपक कुमार मीना, अशोक पाटिल, अविनाश भराहते, सोनाली चववान, आधी उपस्तित थे। जनता दर्बार में डॉक्टर सुबोध नंदागौली और बालमुकुंद जनबंधु ने वांजरा, पांजरा और कलमना में पेयजल के कनेक्शन संदर्म में हो रही समस्या है उजागर की। उत्तरनाकपुर की कई बस्तियों में चल रही पेयजल समस्या हो पर सूरेश पाटिल, सतिशपाली और मनुच सांगोले ने कहा कि वांजरा और नारा में निर्मल कॉलोनी में स्टित प्रन्यास की पानी की टंकी से जलापूरती होती है इसी तरह पांजरा में सुगत नगर से जलापूरती होती है लेकिन पानी का प्रिशर नहीं रहता है पांजरा में जल समस्या होने के कारण टैंकर से जलापूरती होती है अथा पांजरा में ही नई टंकी का निर्मान किया जाना चाहिए हलही में मनपा के NDS दस्ते ने शंकर नगर चोक सित एक नामी अस्पताल के खिलाप बायो मेडिकल कचरा सामान्य कचरा के साथ फेकने के चलते 75,000 रुपय का जुर्माना ठोकने की कारवाई की इस अस्पताल सही चार व्यापारिक संस्तानों पर दंडात्मक कारवाई की लकडगन जोन में वर्दमान नगर में एक डेर के खिलाप भी प्रतिबंदित प्लास्टिक थैली के उपयोग के चलते 5,000 रुपय को दंड़ वसुला गया दस्ते ने वर्दमान नगर में ही एक किरान स्टोर्स के खिलाप भी 5,000 रुपय जुर्माने की कारवाई की अलग- कुल मिलाकर 3,80,000 रुपय का जुर्मान वसुला इसी तरह मुंबई शराप बंदी अधिनियम के अंतरगद पाच मामलों में 5 रुपयों को गिरपतार किया गया और उनसे 84,000 रुपय का सामान जब्त किया गया इसके अलावा जुवा अधिनियम के अंतरगद 4 मामलों में 10 सारुपयों को गिरपतार किया गया और उनसे 38,000 रुपय का जुर्मान वसुला गया उपरुक्त सभी ऑपरेशन से युक्त रुप्त से नागपूर सिटी पूलिस द्वारा किये गये थे ट्रेफिक विवाप ने ये आवान किया है कि नागरिक वहन चलाते समय वहन से संबं मंदिर में पूजा अर्चना के पश्चात भव्यवान रेली निकाली गई यह रेली अवन्ती होस्पिटल, पंचेशिल चोग, ट्राफिक पार्क चोग, रामनगर चोग, शंकरनगर चोग, आठरस्ता चोग, खामला चोग, प्रतापनगर चोग, श्रद्दनन पेट चोग स होते हुए नुतन भारत विद्दयले में समाप्तोवी, इस्रेले में बड़ी संख्या में अखिल भारतिय ब्रामन महासंग के पदादिकारियों, कार्यकरताओं एवं श्रद्दालियों ने हिस्सा लिया रमजानौल मुबारक के तीस रोजे पूरे होने पर मुसलिम समुदाएं ने नमाजए एदूल फितर अदा कर खुशिया मनाई, नय-नय लिवास पहन कर मुसलिम बंदों ने विविन्नमज्जिरों में नमाजए एदा कर खुदा का शुक्रा अदा किया नमाजी ईद के बाद आपस में गले मिलकर मुबारक बाद पेश की गई और शीर खुर्मा खिलाया गया मुम्मद अली चौक के नौजवानों ने मुल्क में तरक्की और भाहिचारे के लिए दुआय मांगी रमीज रजा, फैजवान रजा, अमजध खान, हमाद रजा, शाफिन रजा, मोहसिन खान, शाहरण रजा, अतिक रजा, शाद रजा, फैज रजा ने सबी को मुबारक बाद दी और मुल्क में अमनों अमान की प्रार्थना की COVID-19 के प्रादुर्बाव के कारण दो साल तक खासदार करीड़ा महोच्सों का आयोजन नहीं हो सका लेकिन इस साल महोच्सों का आयोजन किया जा रहा है अनुमान है कि इस साल महोच्सों में 42,000 खिलाडी हिस्सा लेंगे केंद्रीय साड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंतरी नीतिन गड़करी ने कहा हम ज्यादा से ज्यादा खिलो को इस महोच्सों में शामिल करने की कोशिश कर रहे है और खासदार करीड़ा महोच्सों में विश्वस्तर के खिलाडी तैयार हूंगे वे महुत्सव के द्वजवीतर और कारेक्रम के दौरान बोल रहे थे इस आयोजन में पुर्व विधायक अनिल सोले, विधायक प्रविन्दटके, कुरुष्णा खोपडे, मोहन मते सांसट डॉक्टर विकास महात में पुर्व महाप और दयाशंकर तिवारी, पुर्व विधायक सुधाकर देशमुक, विधायक चंदरशिकर बावन कुले, कोच विजय बारसे, विधायक विकास कुमभरे, पुर्व महाप और संदीब जोशी, पुर्व विधायक अशुकमान कर आदी उपस्तित थे गड़करी ने कहा कि इस खेल उत्सव का उद्देश दुनिया भर में खिलाडियों की खेल भावना का प्रसार करना है और साथ ही नागपुर को दुनिया भर में प्रसिद्ध करना है हर घर में बच्चों के हाथ में मुबाइल फोन निकाल कर खेल के लि लिए राज्य सरकार अनुसूचित जाती अनुसूचित जन जाती अन्य पिछड़ावर्क अल्पसंख्यक और अन्य सभी समुदायों के लिए विभिन्न योजनाय लेकर आई है इन योजनाओं का शत्प्रतिशत क्रियान वैन हमारे सरकार का उद्देश है इस आशे की विचा कस्तुरजन पार्क में जंडा फैराया उसके बाद जीले की जनता को संबोधीत करते वे उन्होंने अपने भाषन में प्रशासनिक अधिकारियों से योजनाओं की शत्प्रतिशत क्रियान वैन के लिए प्रयास करने के निर्देश दिये उनके साथ संभागायूक्त मादव और प्रशासन के सभी वरिष्ट अधिकारिगन उपस्थित थे पालक मंत्रे ने कहा कि जिले में 3000 बच्चे ऐसे है जिन्नों ने अपने माता अथवा पिता को कोरोना काल में खो दिया है साथ ही 80 बच्चे पूरी तरह से बे सहरा हो गए है प्रशासन को इने सहरा दिना होग साइलेंट किलर के नाम से प्रचलित मदुमेह अब बच्चों को भी अपनी चपिट में लेने लगा है ऐसा ही गरीब परिवार से जुड़ा एक मामला सामने आया है मदुमेह से पिडित 14 वर्शिय बालिका की परिवार की आर्थिक स्टिती कमजोर होने के कारण सेवा फाउ दूरी करते है तीन भहनों में से एक दिव्यांग है पिछले साल से पल्लवी को अचानक चक्कर आना बेहोश होना ठकान आना नजरे कमजोर होना आधी लक्षन दिखाई देने लगे पिता ने उसे संबीब के डॉक्टर को दिखाया डॉक्टर ने पल्लवी को नाकपुर के एक निजी अस्पताल में भेजा तब उसे मदमय होने की बात सामने आई पल्लवी की तबियत में सुधार के लिए पिता ने अस्पतालों के चक्कर लगाना शुरू किया निजी अस्पतालों में इंसुलिन का हर मेने का खर्च 2-3,000 रुपे आता था इसलिए परिवार के सा कामने आर्थिक समस्या पैदा हुई, कुछ दिन बाद ही उसका उपचार बन कर दिया गया, इसके कारण पल्लवी की तबियत जादा खराब हुई, अंतमे मेडिकल में मरीजों की सेवा के लिए काम करने वाली संस्था, सेवा फाउंडेशन ने उसका उपचार, दवा वा अ पिछले 48 घंटे में नाकपूर का अधिक तापमान 1.3 डिग्री सेल्सियस नीचे आया है, विदर्ब में चंदरपूर छोड़कर सभी जिलों में और दो दीन गर्मी से रहाज जारी रहेगी, नाकपूर का अधिक तापमान 43.3 डिग्री सेल्सियस वा न्यूनतम तापमान 29 25.5 डिग्री सेल्सियस रहा, पारा लुड़कने से नाकपूर जिला हीट वेव से बाहर निकल गया है, चंदरपूर छोड़कर विदर्ब में कही भी हीट वेव की स्थिती नहीं है, मौसम विभाक के अनुसार उत्तर भारत में पस्चिमी विक्षोब बनने, वह हवा की दि अचिक रूप से बादल शाय रहने की संबावना है, दो दिन बाद फिर से गर्मी अपना कहर बरपा सकती है, अतिकरमन को लेकर पिछले कुछ समय से चर्चा में रहे सितावरडी पेरिसर में जबरदस्थ हलचल मची रही, नाकपूर सुधार प्रनेस ने अतिकरमन विरोध कारवाई की सितावरडी मुख्य मारग पर नाकपूर सुधार प्रनेस का बुल्डोजर जम कर चला, दूसरी तरफ नाकपूर सुधार प्रनेस की अभ्यंकर रोट चवडाई करन, बुटी महल स्ट्रिट स्कीम में बाधा पहुचा रहे दुकानदारों को बंबे हाइकोट क नाकपूर खंडबिट से कोई रहत नहीं मिल पाई, सुबह नव बजे से नाकपूर सुधार प्रनेस ने दुकानों का अतिक्रमन सफाय करना शुरू किया, दिन भर में 35 दुकानों का अतिक्रमन ढहाया गया, सितावरडी में एक लोकल मॉल तैयार किया जा रहा है, परिसर क की जमिन बुटी परिवार की है, नायलय में शिकायत की गई थी कि इस परिसर में अतिक्रमन करके दुकान बनाई गई है, अतिक्रमन कारियों को नायलय में रहत न मिलने के बाद नाकपूर सुधार प्रन्यास का पथक दुकानों का अतिक्रमन हटाने पहुचा, दुकानदा रोड पर अतिकरमन हटाने की शुरुवात की गई नागपूर समेत विदर्भ में पारा गोता खाने से जहां लोगों को गर्मे से रहात मिली वही महावितरन को भी बड़ा सुकुन मिला है बिजली की डिमांड कम हो गई है महावितरन मुंबई छोड़कर राज्य में 24,500 मेगावैट बिजली आपूरती करने की दिशा में कदम उठा रहा है वही रविवार व सुमार को डिमांड कम होने से कही भी लोड शेडिंग की नववत नहीं आई लोड शेडिंग से रहात देने के लिए महावितरन पहले ही वार रूम शुरू कर चुका है पूरी मर्शिनरी इसकाम में लगे हुई है इसका सार्थक असर भी हुआ और पिछले कुछ दिनों से नागपुर जिले में लोड शेडिंग नहीं हो रही है रविवार एक मई को राज्य में 21,300 मेगावेट बिजली की मांग रही यह अपेक्षा से कम डिमांड है ऐसी तरह सुमार 2 मई को बिजली की डिमांड बढ़ी लेकिन यह डिमांड 24,000 तक नहीं पहूँची सुमार को 23,500 मेगावेट तक बिजली की डिमांड रही क्रुष्णा खुपडे के मार्गदर्शन में सहकारिय मंच पदाधिकारियों ने वैस्नेयो देवी चोक शिवाजी चोक स्थित छत्रपती शिवाजी महाराज की प्रतिमा का पूजन कर माल्यारपन किया भाजपा नेता एवं मनपा के पुर्व स्थाई समिती सभापती प्रदी पोहाने भाजपा पुर्व नागपूर मिडिया प्रमुक वा सामाजिक कारेकरता मनुज अगरवाल भाजपा एंजी ओ अगड़ी शहर अध्यक्षन अरेज जुमानी भाजपा पुर्व नगर सेवक ह जोशी ने छत्रपती शिवाजी महाराज की प्रतिमा पर पुष्प अर्पित कर महाराष्टर दिन वह कामगार दिन मनाया एक मैई 1960 को बंबे राज्यकी विभाजन से महाराष्टर राज्यके गठन के उपलक्ष में महाराष्टर में एक मैई को राज्या उकाश होता है महाराष्टर दिवस आमतार पर परेड और राज्यक बाशनों और समारों से जुड़ा होता है इसके अलावा महाराष्टर राज्यके इतियास और परंपराओं का जश्न बनाने वाले कई अन्यसारवजनी और नीजी कारेक्रम भी होते है महाराष्टर के एक मराठी भाशी राज्यके निर्मान के उपलक्ष में भी यह दिन विविद आयोजनों की जरिये मनाया जाता है इस अउसर पर मनुचपुरोईत, प्रविन जुमानी, रमाकान सारडा, तूलसी हरियानी, जीतेश सोहंदानी, राकेश अग्रे, नंदकुमार सोनी, लखन श्रिवास, बिट्टु तिवारी, डॉक्टर विनित कारिया, आधी गन्बान्य विक्ति उपस्ठित थे बाल्मृत्यू एक बड़ी समस्या है, शहरी क्षेत्रों में अस्पताल और उपलब्द संसादनों के कारण प्रमान कम बताया जाता है, लेकिन ग्रामिनव पिछेडे क्षेत्रों में इसका प्रमान अधिक है, स्वास्ते विभाग के सर्विक्षन में बाल्मृत्यू के कई पिछले कई सालों से इस पर रोक लगाने के लिए राष्ट्रिय टीका करन अभियान चलाया जा रहा है, इस अभियान के अंतरगत BCG, पोलियो, रोटावाइरस, पेटावेलन, गोवर, रुबिला, जेई, आधी के टीके समय समय पर लगाया जाते है, कुछ समय पहले ही सरका के लिए नियमोकॉकॉकॉल कॉंजूगेट वैक्सिन दी जा रही है, इसे नियमिट टीका करन कारेक्रम में शामिल किया गया है, नाकपुर विभा के छे जिलों के 19 लाग बच्चों को यह टीका लगाया जाने वाला है, इसके लिए अधिकारीव कर्मचारियों को प्रशिक बात होगी, तब तक देखते रहिए वीके वीडियोस, नमस्कार